Dear students, welcome back. Yes, this time for CUET PG 2023 of course, जिसका एग्जाम अब कुछ ही दिनों में, कुछ ही हफ्तों में होने वाला है। और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पास्ट थ्री ईयर के थीम वाइज पेपर को एनालाइज किया जाए, जिससे कि एकदम ठीक से समझ में आए कि एक पर्टिकुलर थीम से किस लेवल के क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हैं। वी आर फॉर्चुनेट कि अब थ्री इयर्स के पेपर हमारे पास में हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी में पहली बार CUET हुआ था, उसमें बहुत बिखरे बिखरे से क्वेश्चन थे, सिलेबस बहुत स्पष्ट नहीं था और बहुत कम कॉलेज पार्टिसिपेट किए थे। आप इसमें भी देख सकते हैं कि बहुत क्वेश्चन WPT से नहीं थे। बाद में ट्वेंटी ट्वेंटी वन आया, उसके सिलेबस थोड़े छोटे थे। twenty twenty two was one full fledged CUET PG, जिसमें क्वेश्चन बहुत स्टैंडर्ड के थे। तो फिर भी लेकिन तीन साल से काफ़ी कुछ मिलता है। आज हम लोग Western Political Thoughts पे चर्चा कर रहे हैं जो यूजफुल होगा सभी एग्जाम के लिए। Let us begin. इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, आपको मैं अभी भी इनवाइट करता हूं क्रैश कोर्स ज्वाइन करने के लिए CUET PG 23। क्यों इनवाइट कर रहा हूं? क्योंकि आपको मिल जाते हैं सारे जो 25 टेस्ट पेपर वहां पे हुए हैं वो आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिल जाते हैं। इसके अलावा लगभग 25 जो रिकॉर्डेड क्लास हैं, doubt session, doubt clearing session, वो भी मिल जाते हैं और रिवीजन क्लास को आप जो है ज्वाइन कर लेते हैं। अदरवाइज भी आपको रिवीजन क्लासेस के भी रिकॉर्डेड मिलते हैं। यदि इन सब का बेनिफिट आप एकदम नॉमिनल कॉस्ट पर लेना चाहते हैं तो आप मेल कर सकते हैं अपना नेम, टेलीग्राम, मोबाइल नंबर इस मेल आईडी पे आगे आपको गाइड की जाएगी। और यदि आप नहीं ज्वाइन कर सकते हैं क्रैश कोर्स तो आपके लिए जो सेकंड बेस्ट ऑप्शन है कि आप CUET PG की जो EXAM GUIDE है उसको खरीदें, और जो यहाँ पे अवेलेबल है इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दी जाएगी, और जो 1500 MCQ है उसकी भी यहाँ पे आपको लिंक दी गई है। जो सिलेबस है वो यहाँ पे 2021 छोड़ दीजिए, ये सिलेबस जो है WPT की है, आप देख सकते हैं। इसमें आप एक तरह से देखें तो ये जो यूजी की जो थ्री ईयर कोर्स है उसका एक तरह का एक प्रतिबिंब है, एक एक मिश्रण है, छोटा सेट है कह लीजिए, एक दो तीन कर इधर उधर छूटे हुए भी हैं, उससे ज़्यादा नहीं है। 2020 में यदि हम देखें तो थी, इस थीम से तो जैसा मैंने बोला कि क्वेश्चन बहुत बिखरे हुए थे, कुछ ठीक से था नहीं, और WPT से भी बहुत क्वेश्चन नहीं थे। यदि हम देखें तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन दिखता है, who among the following does not belong to the philosophical tradition of study of politics. ये मैंने जो है पॉलिटिकल थ्योरी में भी लिया था, क्योंकि पॉलिटिकल थ्योरी में भी आ सकता है। आपको पता है कि प्लेटो, अगस्टाइन और सेंट थॉमस एक्विनास, ये सब तो फिलोसॉफिकल ट्रेडिशन को बिलोंग करते हैं, लेकिन मॉन्टेस्क जो है, जिन्होंने सेपरेशन ऑफ पावर दिया था, वो काफ़ी इंपेरिकल ढंग से जो है एनालिसिस करते हैं, तो इनको आप ऑड वन आउट कर सकते हैं। Social contract theorist who influence the French Revolution of 1789 कौन है यहाँ पे पूछा जा रहा है, और वो ऑफ कोर्स जो है वो रूसो हैं।
फ्रेंच रिवॉल्यूशन को तीन थिंकर ने काफी प्रभावित किया था, उसमें से एक रूसो थे, वॉल्टेयर थे और मॉन्टेस्क जो यहाँ पे भी दिखते हैं। The psychological basis of Hobbes theory of social contract, ये मैंने पॉलिटिकल थ्योरी में भी लिया था और मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था कि क्यों फियर ज़्यादा अच्छा आंसर है, वैसे हैप्पीनेस या हेडोनिज्म जिसको कहते हैं वो भी इसके साइकोलॉजिकल आधार था, लेकिन जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट का बेसिस एक्चुअली फियर था, क्योंकि war of all against all के फियर्स, सिविल वॉर, एनार्की के फियर से बचने के लिए लोगों ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट करके कॉमनवेल्थ बनाया, बॉडी पॉलिटिक बनाई और स्टेट और सॉवरेन को अपनी पावर सौंपी। Central concern of Plato in the Republic is of course justice, क्योंकि इस बुक का नाम ही है कंसर्निंग जस्टिस, जो डॉट के बाद जो बुक का नेम होता है। यहाँ पे चार थिंकर आपको दिए गए हैं, फर्स्ट टू लास्ट जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में बर्थ के अनुसार सजाना है। एक बहुत आसान हो सकता है क्योंकि आपको पता है कि सोक्रेटिस जो है वो प्लेटो के गुरु थे, प्लेटो एरिस्टोटल के, और एरिस्टोटल जो है वो अलेक्जेंडर के जो हैं एक गुरु थे। तो इस तरीके से आप देखें तो सोक्रेटिस, प्लेटो, एरिस्टोटल, अलेक्जेंडर जो है यही यही सही क्रम है बिल्कुल। तो ये आसान भी है, आप इसको इस तरह से याद भी रख सकते हैं और बहुत ही नोन ये फैक्ट है। अब हम लोग जो है क्वेश्चन जिस थी, इस थीम पे जो CUET 2021 में आए हैं, चलिए उसको देखते हैं। इसमें जो क्वेश्चन है, एक दो थिंकर्स में कम थे, इसलिए क्वेश्चन आपको कुछ थिंकर से नहीं दिखेंगे। 2022 में सारे जो सिलेबस के आपने देखे फुल थिंकर्स आपको दिखेंगे थे। प्लेटो से दो क्वेश्चन थे जिसमें उन्होंने पूछा था कि which of the following was written by Plato. एकदम एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आपको पता है, इसमें से एक ही होगा। ये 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 जो है ये तीनों ही जो है एरिस्टोटल के द्वारा लिखे गए हैं। अपोलॉजी जो प्लेटो की बुक है, अपोलॉजी के बारे में भी जान लीजिए। ये एक तरह का बचाव था, डिफेंस था। अपोलॉजी का मायने भी ये होता है किसी का बचाव करना। अपने जो उनके गुरु थे सोक्रेटिस, उनका उन्होंने बचाव किया था। ये एक डायलॉग है, मतलब एक छद्म डायलॉग है, मतलब ऐसे ही क्रिएटेड नाटक, जिसमें सोक्रेटिस जो है, जो रूरल हैं एथेंस के, जो राजा लोग हैं, डेमोक्रेटिक राज था, जो जिन्होंने उन्हें मृत्युदंड दिया था, उनके साथ में उनका आर्गुमेंट है। यही डायलॉग जो है वो अपोलॉजी में है, उसमें सोक्रेटिस अपना बचाव करते हैं। तो प्लेटो अपने गुरु को पूरा मौका देते हैं अपनी बचाव करने का इन दिस बुक अपोलॉजी। इससे रिलेटेड एक और बड़ी मजेदार बात है कि इस बुक का गांधी जी ने गुजराती में अनुवाद किया, फिर बाद में उसका हिंदी में नाम रखा गया सत्यवीर की कथा, और इसमें उन्होंने सोक्रेटिस को सत्यवीर कहा था, जो सत्य के लिए अपनी जान जिसने दे दी। ये भी क्वेश्चन काफी जो है पूछा जाता है कि गांधी जी ने किस बुक का अनुवाद किया था, उसका क्या नाम था and all. The concept of form is primarily associated with, अभी जो फॉर्म है ये तो इतना इसेंशियल आइडिया है प्लेटो का, जिसको आप रैशनल थॉट कह सकते हैं, ट्रांसडेंटल, अदर वर्ल्डली, मतलब सोर्स ऑफ नॉलेज कहीं और से आता है, हमारे सेंस एक्सपीरियंस से ही केवल नहीं आता है, उसी पे। और वो जो दुनिया जहां से कि नॉलेज, रियल नॉलेज की जो दुनिया है, उसको उन्होंने कहा intelligible world, real world, world of idea, world of form. और फॉर्म जो है किसी चीज के होने का प्योर जो है आइडिया, जैसे फूल के होने का जो आइडिया है, फूल क्या है, तो वो वो जो है उस वर्ल्ड में है, मतलब वर्ल्ड ऑफ फॉर्म्स में है। और जो रियल वर्ल्ड जो हमारे सेंस एक्सपीरियंस से दिखता है वो उस रियल वर्ल्ड का केवल एक इमेज मात्र है। एक टाइम में जो है कोई वस्तु फूल बनता है, लेकिन फूल होने का जो आइडिया है वो शाश्वत है, वो कभी मुरझाता नहीं है। जबकि एक्चुअल फूल जो फूल जो उस फॉर्म को धारण करता है, उस आइडिया को धारण करता है, वो मुरझा जाता है। This all like that. ये कॉन्सेप्ट प्लेटो का है, आपको पता होना चाहिए। तो प्लेटो से दो क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन। एरिस्टोटल के लिए यूडोमोनिया क्या है, ये सब बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। यूडोमोनिया मतलब एक ग्रीक वर्ड है जिसका इंग्लिश में कोई सीधा ट्रांसलेशन नहीं है, लेकिन उनका कहना था कि ह्यूमन लाइफ का जो इसेंस है, मतलब यदि ह्यूमन लाइफ कोई जीता है तो उसका इसेंस है यूडोमोनिया, मतलब फ्लरिशमेंट, मतलब ह्यूमन गुड, हैप्पीनेस। जैसे एक फ्लावर खिल जाता है वैसे ह्यूमन लाइफ ने यदि अपना पोटेंशियल को अचीव कर लिया तो उसने यूडोमोनिया अचीव कर लिया। सो ह्यूमन गुड यहाँ पे कह सकते हैं। निकोमैकिन एथिक्स जो है ये अरिस्टोटल की बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, जिसमें वो मध्यम मार्ग जो बुद्ध ने भी दिया था उसको वो पालन करने का गोल्डन मीन, मतलब हर चीज का जो बीच होता है, मतलब बहुत ज्यादा बेधड़क निडर भी नहीं होना और बहुत डरपोक भी नहीं होना, ये ये उनका कहना है सही है। इस तरह से हर गुण का जो दो एक्सट्रीम है उसको वो नकारते हैं और कहते हैं कि उसके बीच का रास्ता को चुनना चाहिए। इवन स्टेट में भी वो कहते हैं कि कौन रूल करना चाहिए, बहुत रिच नहीं, बहुत पुअर नहीं, जो मिडिल क्लास। स्टेट कितना होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं, बहुत छोटा नहीं, बीच में, लाइक that. सो अरिस्टोटल, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये सब। What did Machiavelli mean by fortuna? ये भी एकदम एक आसान स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। फॉर्चुना एंड वर्चू, वर्चू याद कीजिए कि वो वर्चू नहीं है, वेटू, ये इटल, इटालियन वर्ड है, और फॉर्चुना भी। फॉर्चुना जो है वैसे तो फॉर्चून वर्ड जैसा है, लेकिन ये फॉर्चून से थोड़ा अलग इसलिए है कि उसको वो एक अलग रूप में यूज करते हैं। फॉर्चुना वो एक ऐसा मैलेवोलेंट, मतलब एक ऐसा कह लीजिए परेशानी का एक कारण किसी स्टेट के लिए, किसी राज्य के लिए, जो उसको पूरा तहस नहस कर दे। जैसे आप समझ समझिए अभी जैसे इंडिया में काफी अडानी का जो साम्राज्य है उस पे जैसे वो हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट है, यदि आप थोड़ा बहुत फॉलो कर रहे हो तो वो एक तरह का फॉर्चूना है मैकियावेली के अनुसार, जो कि एकदम किसी भी बहुत बड़े जो साम्राज्य है या आपका जो बनाया हुआ है उसको पूरा बिगाड़ देता है। आप कैसे उसका सामना करते हैं, इस तरह की आफत, जो ये आफत है वो फॉर्चूना से वो कंपेयर करते हैं। जैसे किसी राज्य में मान लीजिए कि विद्रोह हो जाए या किसी दुश्मन ने अटैक कर दिया या ऐसा अकाल पड़ गया कि लोग बिल्कुल एकदम मर रहे हैं और राजा कुछ नहीं कर पा रहा है, तो उस टाइप की फॉर्चूना जो है, या दुश्मन ने षड्यंत्र कर दिया, तो अनकंट्रोलेबल कंडीशन, ये इससे मिलता जुलता है। फॉर्चूना को उन्होंने एक बहुत ही खतरनाक नदी जो सब कुछ लील जाती है उससे कंपेयर किया था, और ये कहा था कि जिस प्रिंस में या जिस राजा में वेटू होता है, पौरुष होता है, वो जो है फॉर्चूना को कंट्रोल कर सकते हैं, एक तरह से एंटिसिपेट भी कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं।
फिर अगेन दूसरा क्वेश्चन भी जो है इतना ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि डिस्कोर्स ऑन लिवी जो है, लिवी एक बहुत फेमस इटालियन हिस्टोरियन थे, उसका हिस्ट्री मतलब हिस्ट्री ऑन हिस्ट्री, मतलब तो मैकियावेली हिस्टोरिकल अप्रोच भी अपनाते हैं, तो उसका मेटा नैरेटिव कह लीजिए डिस्कोर्सेज ऑन लिवी, तो ये भी नि, निकोलो मैकियावेली ने लिखा था। तो यहाँ पे इमानुअल कांत हैं जो कि एक बहुत बड़े इनलाइटनमेंट के थिंकर माने जाते हैं, एंटोनियो ग्राम्शी हैं जिन्होंने हेजेमनी का कॉन्सेप्ट दिया, मार्क्सिस्ट थे, और थॉमस हॉब्स जिन्होंने लेवाइथन का कॉन्सेप्ट दिया, social contractual theory, first modern social contractual theory. अब यहाँ पे देखिए हॉब्स से क्वेश्चन है, स्टेट ऑफ नेचर किसके थॉट में आता है या किसके पॉलिटिकल थॉट में। यहाँ पे देखिए कोई भी कॉन्ट्रैक्टियन नहीं है, सोशल कॉन्ट्रैक्टियन थ्योरिस्ट उसको बोलते हैं जो स्टेट की उत्पत्ति को लोगों के बीच का एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट मानता है। जो सबसे पहले मॉडर्न टाइम में सोशल कॉन्ट्रैक्टियन हुए हॉब्स थे, उसके बाद लॉक, फिर उसके बाद रूसो, फिर इमैनुअल कांत, फिर John Rawls, Ronald Dworkin, John Gauthier, बहुत सारे जो हैं हुए, लेकिन जो फर्स्ट थे मॉडर्न काल में वो थे हॉब्स। तो इन सब में चूंकि आप इसको इसलिए काट सकते हैं हेगेल को, एरिस्टोटल, प्लेटो, कोई सोशल कॉन्ट्रैक्टियन थ्योरी नहीं थे, और सोशल कॉन्ट्रैक्टियन थ्योरी में ही जो है स्टेट ऑफ नेचर का जिक्र आता है। स्टेट ऑफ नेचर मतलब क्या है? वो पीरियड ह्यूमन सिविलाइजेशन का जहां पे कोई स्टेट नहीं है, जहां पे कोई राज्य नहीं है, जहां कोई गवर्नमेंट नहीं है, ऑर्गेनाइज पॉलिटिकल पावर नहीं है, लोग जो है बस ऐसे ही रह रहे हैं, कोई झगड़ा हो जाए तो कोई निपटाने वाला नहीं है, मतलब एनार्की है, लेकिन लोग अपने किसी तरह रह रहे हैं। हॉब्स के अनुसार वो किसी तरह नहीं, मार काट की जिंदगी बिताते थे, मतलब war of all against all and life was nasty, brutish, short, poor and मतलब बहुत छोटा सा जीवन लड़ते कटते। लॉक के अनुसार वो लाइफ जो है सोशिएबल था, किसी तरह लोग रह लेते थे, लेकिन चूंकि जज, जूरी, एग्जीक्यूशनर खुद ही लोग होते थे तो क्या रहेंगे, तो इसलिए राज्य बनना जरूरी था। तो स्टेट ऑफ नेचर मतलब वो जहां राज्य नहीं है, जहां अराजकता है, तो वो केवल सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में आता है। केवल हॉब्स चूंकि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है इसलिए हॉब्स ही इसका सही जवाब है। आसान क्वेश्चन। अब यहाँ लॉक से तीन क्वेश्चन है, right to life, liberty, state किसने दिया था। स्टेट देखिए यहाँ स्टेट नहीं है, ये स्टेट का मतलब इंग्लिश में होता है प्रॉपर्टी, तो लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी आपको पता है लॉक ने दिया था। प्लेटो, कार्ल मार्क्स, मैकियावेली यहाँ दिखते हैं। John Locke knowledge, John Locke के अनुसार देखिए अभी हमने आपको बताया कि प्लेटो के अनुसार नॉलेज का सोर्स जो है ट्रांसडेंटल है, अदर वर्ल्डली है, कोई एक और दुनिया है जो हम केवल ज्ञान की आंखों से देख पाते हैं। ये दुनिया जो हम अपने आंख, नाक, कान से देखते, सुनते, समझते हैं, वो दुनिया छद्म है। लेकिन उसका उल्टा जॉन लॉक कहते हैं, और कई ऐसे थिंकर जिसको हम इंपेरिसिस्ट बोलते हैं, वो ये कहते हैं कि नहीं, कोई दूसरी दुनिया नहीं है और सोर्स ऑफ नॉलेज जो है केवल और केवल सेंस एक्सपीरियंस है, जो आप देखते हैं अपने आंख से, जो अपने हाथ से छूते हैं, जो सूंघते हैं, जो आपका ब्रेन समझ पाता है, एक्सपीरियंस करता है, लर्निंग करता है, पास्ट नॉलेज होती है, वही आपका नॉलेज का सोर्स है। तो केवल एक्सपीरियंस यदि नॉलेज का सोर्स हो तो जॉन लॉक उसको मानते हैं। इनफैक्ट इसी से एक और क्वेश्चन निकलता है, इनका कहना था कि जब बच्चा जन्म लेता है तो चूंकि सोर्स का नॉलेज का कोई और सोर्स नहीं होता, उसका दिमाग एक ब्लैंक स्लेट है, व्हाइट पेपर है, उस पर जो लिखिएगा वही होगा, क्योंकि अभी तो एक्सपीरियंस जीरो है, उसको टैबुला रासा कहते हैं, मतलब वो जो व्हाइट स्लेट है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जा सकता है, पूछा जाता है कि टैबुला रासा का कॉन्सेप्ट किसने दिया था। Who is the author of essay concerning human understanding. आप देख सकते हैं कि सभी थिंकर के बुक के बारे में पूछ रहे हैं, तो यहाँ भी लॉक के बुक के बारे में पूछ दिया। यहाँ भी कांत दिखते हैं, ग्राम्शी एंड जॉन रॉल दिखते हैं, famous famous normative political thinker of twentieth century, जिन्होंने थ्योरी ऑफ जस्टिस दिया, जस्टिस एज फेयरनेस। आगे भी कई क्वेश्चन इससे हैं। रूसो से एक क्वेश्चन है, उनके कथन है, और ये जो सेइंग होता है ना, who said, बहुत डिफिकल्ट होता है क्योंकि आप कैसे पकड़ सकते हैं। यहाँ पे ये कह रहे हैं I prefer liberty with danger than peace with slavery. अब बस आपको आता है तो आता है, इस टाइप के क्वेश्चन डिफिकल्ट हो जाते हैं। ये रूसो ने कहा, इनका पूरा नाम जीन जैक्स रूसो था। यहाँ भी हॉब्स, मार्क्स, एंटोनियो ग्राम्शी दिखते हैं, तो इसको आप डिफिकल्ट श्रेणी में रख सकते हैं। लेकिन ये इसलिए आसान हो जाता है कि who among the following is the author of the book the social contract और the principle of political right. इसका जो ये पूंछ है, इस डिफिकल्टी को हटा के इसको इजी क्वेश्चन बना देता है, क्योंकि सोशल कॉन्ट्रैक्ट बुक लिखने वाले जो हैं रूसो थे। तो ये क्वेश्चन टफ नहीं रह जाता है because of the second part of the question. Mill जो सिलेबस में है उनसे दो क्वेश्चन है, अगेन बहुत आसान, सेल्फ रिगार्डिंग और अदर रिगार्डिंग का जो कॉन्सेप्ट था मिल ने दिया था। मैं इसको क्या एक्सप्लेन करूं, आप यदि मेरे साथ बने हुए हैं तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं। मतलब सेल्फ रिगार्डिंग वैसा एक्शन जिसका कि असर केवल आप पे और आप पे होता है, दुनिया को उससे कोई मतलब नहीं है। उसमें पूरी पूर्ण स्वतंत्रता आपको होनी चाहिए यदि आप किसी को हार्म नहीं पहुंचा रहे हैं, हार्म प्रिंसिपल भी इससे जुड़ा हुआ है। अदर रिगार्डिंग मतलब जैसे कोई शराब पी करके रोड पे लुढ़क रहा है, गाड़ी चला रहा है, तो वो वो हार्म है, उसको रोका जा सकता है। लेकिन यदि कोई अपने घर में बैठ के उस राज्य में जहां पे कोई शराब पीने में मनाही नहीं है, थोड़ा शराब अपने पैसे से वो पी रहा है, तो उस पर किसी को कोई हक नहीं है कि उसको कोई मना करे। मतलब यही other self regarding other regarding action है। Who among is the following thinker is a defender of individual freedom. तो इन्होंने ऑन लिबर्टी लिखा था। इंडिविजुअल फ्रीडम के जो बहुत बड़े समर्थक जो हैं वो मिल रहे हैं जॉन स्टुअर्ट मिल। अब मार्क्स से देखिए तीन क्वेश्चन है। ऑफ कोर्स मार्क्स बहुत बड़े एक सो, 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 सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट थिंकर या एक नया युग लाने वाले एकमात्र ऐसे थिंकर जिनकी थिंकिंग से एक पूरी दुनिया, आधी दुनिया जो है एक तरह से सोशल अरेंजमेंट, पॉलिटिकल अरेंजमेंट करने लगी। इस चलते मार्क्स का जो है वैल्यू है।
Marxism. So Marx was influenced by, तो ये जो इन्फ्लुएंस हुए थे ना वो तीनों से, जर्मन आइडियलिज्म जो हेगल थे, आइडियलिज्म मतलब क्या होता है कि जो आइडिया ही सब कुछ है, तो जर्मन आइडियलिज्म जो था हेगल जिसके सबसे बड़े प्रणेता थे, तो मार्क्स तो हेगल से ही प्रभावित थे। इनफैक्ट उन्होंने उसका हिस्टोरिकल आइडियलिज्म को हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म में कन्वर्ट कर दिया। फ्रेंच सोशलिज्म से भी वो प्रभावित थे और English and Scottish political economy से भी प्रभावित थे। तो ऑल ऑफ द अबव, यहाँ पे डियर स्टूडेंट जब भी ऑल ऑफ द अबव आए तो आपको पता है कि ज्यादा चांस उसी के करेक्ट होने का होता है, मैंने आपको बताया भी है। मार्क्स ने जो आइडिया एलियनेशन का डिस्कस किया, एलियनेशन मतलब कि एक तरीके से आपका किसी चीज से अलगाव का भाव पैदा हो जाना है, मतलब किसी चीज को देख के लगे कि ये तो मेरा है ही नहीं, तो उस टाइप का उसको एलियनेशन बोलते हैं। मतलब आपको हो सकता है पिता पुत्र में हो सकता है, भाई भाई में हो सकता है, आपको किसी चीज से हो सकता है, किसी आदमी से हो सकता है, आपको किसी घर से हो सकता है। तो जैसे मार्क्सिज्म एलियनेशन का मतलब यह है कि जब एक लेबर है या वर्कर है, वो जो प्रोडक्ट बना रहा है उसी से एलिनिएट हो जाता है, वो जो उसके को वर्कर है उससे एलिनिएट हो जाता है, जो उसका वर्किंग प्लेस है, एनवायरनमेंट है, उससे एलिनिएट हो जाता है, अल्टीमेटली अपने आप से एलिनिएट होने लगता है। ऐसा कैपिटलिज्म का दुष्प्रभाव होता है। तो ये एलिनेशन का जो कॉन्सेप्ट था उन्होंने इकोनॉमिक एंड फिलोसफिक मैन्यूस्क्रिप्ट में लिखा था। ये सब भी उनके बुक हैं, तो आपको ये जानना चाहिए। इनफैक्ट ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें कि यंग मार्क्स और मैच्योर मार्क्स के बीच का एक बाउंड्री लाइन भी इसको कहा जाता है German ideology. Which of the following thinker presented the idea of idea of historical materialism? अभी हमने कहा कि उन्होंने हेगल के जो हिस्टोरिकल आइडियलिज्म था उसको उन्होंने जस्ट टर्न करके हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म में कन्वर्ट कर दिया। पता है हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म क्या है? कि एक मटेरियलिज्म मतलब आदमी कैसे अपने को जिंदा रखने के लिए क्या काम करता है, क्या प्रोडक्शन करता है, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी का जो हिस्ट्री है वही समाज की हिस्ट्री है इस इनके अनुसार से। मतलब जैसे जैसे मोड ऑफ प्रोडक्शन जो है वो चेंज होता है, वैसे वैसे social relation, social structure change होता है। जैसे शुरू में मास्टर स्लेव था तो एक अलग तरह की सोशल स्ट्रक्चर, सोशल रिलेशन था। फिर जो है फ्यूडलिज्म आया, फ्यूडलिज्म में जो है सर्फ मतलब जमींदार और किसान का जो है वो रिलेशन बना, वो सोसाइटी फ्यूडल सोसाइटी बना। फिर कैपिटलिज्म आया जहां पे कि एक वर्कर या लेबर और जो कैपिटलिस्ट क्लास है उसका रिलेशन बना, उससे एक कैपिटलिस्ट समाज बना। फिर जो है जब ये खत्म होगा तो डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट आएगा, तो सोशलिस्ट समाज आएगा, और अल्टीमेटली सब स्टेट खत्म हो जाएगा, क्लास खत्म हो जाएगा, प्राइवेट प्रॉपर्टी खत्म हो जाएगी, तो एक कम्युनिस्ट समाज आएगा। तो ये मार्क्स का जो है हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म है। मतलब history is the progression of change in mode of production And mode of production और क्रिएट्स क्लास स्ट्रगल या क्लास एंटागोनिज्म। ऑलवेज दो क्लास होते हैं, master slave, feudal lord and peasant, और कैपिटलिस्ट क्लास और लेबर लाइक दैट। और वो उसी के एंटागोनिज्म से हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री ह्यूमन सिविलाइजेशन का आगे बढ़ता है। ये कॉन्सेप्ट जो है मार्क्स का है, बहुत ही आसान ये सब क्वेश्चन है। जॉन रॉल जो है सिलेबस में नहीं दिखते हैं, लेकिन उन्होंने दो क्वेश्चन पूछा, इसलिए इनको ये लगा इस बार कि जब हम पूछ ही रहे हैं तो इसको सिलेबस में क्यों ना डाल दें। तो जॉन रॉल से इन्होंने पूछा है कि वेल ऑफ इग्नोरेंस का आइडिया किसने दिया है। जॉन रॉल ने भी अपना सोशल कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडिशन में अपनी थ्योरी ऑफ जस्टिस को लिखा था, उसमें उन्होंने वेल ऑफ इग्नोरेंस का कॉन्सेप्ट दिया था, ओरिजिनल पोजीशन का भी। उसमें वो कहते हैं कि समझ लीजिए कि जो लोग समाज के नियम बनाने के लिए बैठे हैं, समाज की जब उत्पत्ति हो रही है, उस समय में जब कोई राज्य नहीं था, स्टेट ऑफ नेचर से लोग जो है अब राज्य ला रहे हैं, तो उस समय में सभी जो नीति निर्माता हैं उनके आंख पे पट्टी है, उनके दिमाग, उनकी मेमोरी लॉस हो गई है, उनको नहीं पता कि वो किस जाति से हैं, किस धर्म से हैं, किस सेक्स से हैं, अमीर हैं, गरीब हैं, किस क्लास से हैं, कुछ भी नहीं, उनका साइकोलॉजिकल प्रोपेंसिटी क्या है, कुछ भी पता नहीं है। ऐसे में वो क्या चुनेंगे? यदि कोई व्यवस्था होगी तो सोचेंगे हो सकता है सबसे गरीब हम हो, तो वो ऐसे मतलब की व्यवस्था चुनेंगे जिसमें सबसे गरीब, सबसे निरीह लोग को एटलीस्ट कुछ फायदा हो। इसलिए अल्टीमेटली जो वो समाज का रूल बनाएंगे वो वैसा ही होगा जैसा जॉन रॉल कहते हैं, जो मैं कह रहा हूं, justice as fairness in distribution of primary social good. इससे अधिक मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन वेल ऑफ इग्नोरेंस का मतलब आप समझ गए होंगे। और वो पोजीशन जहां बैठ करके ये लोग नीति निर्माता बना रहे हैं उसको ओरिजिनल पोजीशन कहा गया, इसको स्टेट ऑफ नेचर भी कह सकते हैं। जॉन रॉल के अनुसार what is the most important virtue of justice? Most important virtue of justice was fairness. मतलब फेयरनेस मतलब क्या कह सकते हैं आप हिंदी में इसको ऐसा कह सकते हैं कि आ, मतलब आप न्यायपूर्ण ढंग से बंटवारा कर रहे हो, आप फेयर हो, आ, मतलब आप पर कोई उंगली नहीं उठा सकता, आप पक्षपात नहीं कर रहे हो। किस चीज में पक्षपात नहीं कर रहे हो? कि समाज का जो धन है, संपत्ति है, जो अवार्ड है, जो रिवार्ड है, या जो ऑफिसेज हैं, जो मतलब जो पॉलिटिकल ऑफिसेज, उन सब का जो बंटवारा समाज में होता है वो ऐसा होना चाहिए किसी को ये ना हो कि ये गलत हो रहा है, मतलब अमीर को ज्यादा फायदा पहुंचा जा रहा है गरीब के। तो इसको डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस भी आप कह सकते हैं, justice as fairness in distribution of what primary social good. What is primary social good? Wealth, income, reward, honour, political offices and so on. यहाँ पे थोड़ा मिक्स्ड क्वेश्चन भी था, दो क्वेश्चन, एक जो है ये मैच करना था तो बहुत आसान था। यहाँ पे बुक है, कैपिटल आपको कार्ल मार्क्स लिखे हैं, तो एक ही दो से मैच हुआ था, तो मैंने यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिए हैं। Prison notebook Antonio Gramsci, theory of justice John Rawls, और एनार्की स्टेट एंड यूटोपिया जो है वो रॉबर्ट नॉजिक, ये भी थ्योरी ऑफ जस्टिस ही है रॉबर्ट नॉजिक की, जो एक लिबर्टेरियन थिंकर थे। Political obligation and state are linked in the thought of T H Green. तो टी एच ग्रीन जो है एक मोरल फिलोसफर थे जो स्टेट को जस्ट लाइक एरिस्टोटल एक मोरल एंड इथिकल इंस्टीट्यूशन के रूप में देखते हैं। जो लॉ सबसे ब्यूटीफुल यदि फ्लरिश होकर के किसी <coughs> सॉरी इंस्टीट्यूशन के रूप में सामने आता है तो वो स्टेट है, और स्टेट जो है लोगों के राइट्स को सुनिश्चित करता है, उसको एक अच्छा जीवन देने के लिए प्रतिबद्ध होता है। इसलिए हमारा मोरल ऑब्लिगेशन है कि हम पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन करें। पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन मतलब हम स्टेट के कानून को, उसके डिक्टेट को माने। तो ये टी एच ग्रीन ने ये सब बातें अपने एक बुक जो बहुत फेमस है, lectures on the principles of political obligation 1885, इस टाइमलाइन को भी देखिएगा, काफी पूछा जाता है। टी एच ग्रीन ने ये लिखा था, इंग्लैंड के थे। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं डियर स्टूडेंट कि 19 क्वेश्चन, करीब 1/4 क्वेश्चन, 75 में से 19 क्वेश्चन केवल WPT पे थे। तो इसका मतलब था कि काफी ज्यादा क्वेश्चन जो है वो 2021 में आए थे, लेकिन ये सब बातें जो है 2022 में खत्म हो गई। आप देखेंगे कि इससे काफी आधे लगभग क्वेश्चन 2022 में पूछे गए हैं। चलिए अब हम लोग 2022 में प्रवेश करते हैं। आइए अब हम लोग 2022 जो CUET PG हुई थी उसके WPT यानी कि Western Political Thought के जो क्वेश्चन को मैंने ढूंढ के निकाला है उसको देखते हैं कैसा है। आ, इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, बहुत डिफरेंस हो गया है इस मायने में कि जितनी तवज्जो या कहिए जितनी इंपॉर्टेंस WPT को 2021 में दी गई थी उससे बहुत कम 2022 में हो गया है। क्वेश्चन का लेवल तो लगभग सेम है, तो let us सी। यहाँ पे थोड़ी सिलेबस को भी इन्होंने चेंज किया, जॉन रॉल को जोड़ा, वैसे कोई फर्क नहीं क्योंकि रॉल से पहले भी क्वेश्चन पूछे, थोड़ा सा सिलेबस को इन्होंने एक्सपेंड करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी अभी ये सिलेबस अंडर ग्रेजुएट की जो सिलेबस है बिल्कुल उससे मिलता है, थोड़े कुछ कुछ कम ही है। हेगल इसमें नहीं है, मैरी वोल्स्टनक्राफ्ट नहीं है, कॉलेंटाई नहीं है, तो थोड़े कम ही है इसमें। अब यहाँ पे आइए क्वेश्चन देखते हैं। Who among is the following political philosopher can be associated with the idea of luck egalitarianism. ये आसान क्वेश्चन है क्योंकि यदि आप तैयारी कर रहे हैं CUET जैसे एग्जाम की तो आपको पता है कि इगैलिटेरियनिज्म मतलब इगैलिटेरियनिज्म मतलब समतावादी, मतलब अमीर गरीब के बीच का जो फर्क है वो कम हो, कभी खत्म तो हो नहीं सकता है। और लक इगैलिटेरियनिज्म का मतलब है कि यदि दो लोगों में फर्क केवल इसलिए है कि एक का लक खराब है, लक इन टर्म्स ऑफ कि वो किस घर में पैदा हुआ है, अमीर घर में, गरीब घर में, किस जाति में पैदा हुआ है, क्या उसके माँ बाप कर रहे हैं, किस सोशल बैकग्राउंड में हुआ है, ये सब उसके हाथ में, किसी बच्चे के हाथ में ये होता नहीं है। इस टाइप की लक, या कोई बैट ब्रूट लक जिसको बोलते हैं, मतलब कोई कितना हाइट किसी का कितना है, किसी का बाल का रंग कैसा है, किसी का स्ट्रेंथ कितना है, ब्रेन का सेल कैसा है, ये सब गिवन है। तो इस तरह के लक से कोई आगे पीछे ना हो जाए, यदि ये भावना रखने वाले कोई थिंकर हो और उसके लिए व्यवस्था करें कि बैड या खराब, जिसको ब्रूट बैड लक बोलते हैं, सोशल या नेचुरल, वो किसी को हार्म ना करे उसके आगे बढ़ने में, तो उस तरह के जो थिंकर होते हैं उनको लक इगैलिटेरियनिज्म या लक इगैलिटेरियन थिंकर कहते हैं। अब इसमें यदि आप देखेंगे तो सबसे जो फेमस लक इगैलिटेरियन है वो रोनाल्ड डॉर्किन है। और यहाँ पे एक बात और बता दें, रोनाल्ड डॉर्किन उन्होंने तीन बार पूछा, I don't know क्यों इतना उनको इन्होंने वैल्यू दिया है। तो ये आसान क्वेश्चन है जी। आप जॉन रॉल को यहाँ पे देख रहे हैं, आपको पता है कि जॉन रॉल जो है इगैलिटेरियनिज्म के तो ये भी हैं, लेकिन इस तरीके से कोई लक इगैलिटेरियनिज्म के बीच में चुनना हो तो आप डॉर्किन को चुनेंगे। रॉबर्ट नॉजिक जो है वो एक लिबर्टेरियन है, जिन्होंने कि अपनी अलग टाइप की जिसको इंटाइटलमेंट थ्योरी ऑफ जस्टिस कहते हैं वो उन्होंने दिया था स्टेट अनार्की यूटोपिया नाम के बुक में। और कोहेन तो अब यहाँ कौन से कोहेन है, बहुत सारे कोहेन हैं। कोहेन जो हैं मेनी मार्क के साथ में उन्होंने बुक भी लिखी है, एक कोहेन जो है मार्क्सिस्ट भी है, तो कोहेन पे आप मत अभी जाइए। The author of essay on toleration, तो ये भी एकदम बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि ये बुक बहुत फेमस है जॉन लॉक की, फेमस बुक है। एसे ऑन टॉलरेशन हो गया या टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट हो गया, एसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग हो गया, ये सारी बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। टॉलरेशन आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये लिबरल थॉट में जो टॉलरेशन आई है वो लॉक के इस बुक में निहित होती है। यहाँ पे रूसो दिखते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्टियन, जे एस मिल दिखते देखते हैं, लिबर्टी के चैंपियन, इमानुअल कांत दिखते हैं, सबसे बड़े थिंकर इनलाइटनमेंट के, जिन्होंने कैटेगरिकल इंपेरेटिव का कॉन्सेप्ट दिया और many other thought. Who among the following theorist is known for his work the theory of resource equality? Again Dworkin यहाँ घूम के फिर आ जाते हैं, रोनाल्ड डॉर्किन। इन्होंने जो अपनी जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी दी है, जो थ्योरी ऑफ जस्टिस भी कहा सकता है, वो थ्योरी ऑफ रिसोर्स इक्वलिटी है, जो कि लक इगैलिटेरियनिज्म पे बेस्ड है। उनकी अब यहां तो मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, लेकिन एक लाइन में कहें तो एक इमेजिनरी सिचुएशन जो है, जिसको ओरिजिनल पोजीशन कह सकते हैं, कैसे कोई एक आइलैंड पे जो है संपत्ति का ऐसा इक्वल बंटवारा होता है और फिर सब लोग जो है संपत्ति को बनाते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं और फिर एक समय में जो है डिस्ट्रीब्यूशन बदल जाता है। तो उसके बारे में ये कहते हैं कि कैसी व्यवस्था होनी चाहिए जो इमेजिनरी आइलैंड पे हो रही है, उसको हम रियल सोसाइटी में एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन या अरेंजमेंट के तहत कैसे रिक्रिएट कर सकते हैं। यही उनकी theory of equality of resources. Which of the following is our correct explanation of Ronald Dworkin? Third time जो मैंने बोला आपको ये दिखते हैं, तो इतना ज्यादा वैल्यू एक थिंकर को देना ये थोड़ा अजीब सा है। Ronald Dworkin's idea of right as trump. अब देखिए ये सब लैंग्वेज में आप लोगों को परेशानी होती है, जो जो फॉरेन के होंगे स्टूडेंट उनको बहुत आसानी से समझ आएगा राइट एज ट्रम्प्स का मतलब क्या होता है, लेकिन हम लोगों के लिए कई बार समझना कठिन होता है। ट्रम्प जो है मतलब ये होता है ट्रम्प कार्ड, जैसे आप जब तीन पत्ती यदि आप जानते हो खेलना तो उसमें ट्रम्प कार्ड जो होती है ताश में वो इक्का होता है, तो मतलब तुरुप का इक्का जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। तो आप समझिए कि ये राइट जो है वो तुरुप का इक्का है किसी इंडिविजुअल के लिए, मतलब आपकी जान बचा सकता है। जैसे इंडिया में तो फिजिकली देखिए हमारे यहाँ क्या है कि जो रिट पिटीशन है हैबियस कॉर्पस का, वो क्या है, यदि कोई आदमी किडनैप हो गया है, आपको पता नहीं है, आप जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में तो सुप्रीम कोर्ट कहता है सरकार को कि खोज के लाओ उस आदमी को, तो आदमी की जान बच जाती है क्योंकि वो आपका फंडामेंटल राइट है, राइट टू लाइफ। तो राइट जो है एक तुरुप का पत्ता है, ये कहते हैं डॉर्किन। इसीलिए उनका कहना है कि किसी भी सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट में कुछ राइट्स ऐसे हैं जिसको हम फंडामेंटल राइट कहते हैं, वो कभी इंडिविजुअल का नहीं छीना जाना चाहिए, इस नाम पे कि उससे सोसाइटी का भला हो जाएगा या पॉलिटिकली वो करेक्ट है या देश का निर्माण हो जाएगा, उसकी सेक्रीफाइस नहीं दी जा सकती, क्योंकि वो अल्टीमेट हथियार है, तुरुप का पत्ता है कि इंडिविजुअल को बचाता है। तो यहाँ पे यदि आप देखेंगे तो norms of the society take precedence over basic individual right, तो जस्ट उल्टा है, no, individual right take precedence over norms of society. Interest of the whole community can trump individual right, again उल्टा, no, individual right can trump again interest against interest of the whole community. तो थर्ड ही सही होगा, एक ही बचा। Basic rights of individual take moral and legal precedence over other norms, social या कम्युनिटी। तो केवल सी जो है, ओनली सी करेक्ट है। थोड़ा सा ये मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन। अब यहाँ दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। Jeremy Bentham the founder of utilitarianism, classical utilitarianism in modern time, ridiculed natural right as a pernicious fiction. यदि आपने तैयारी किया होगा तो आपको पता होगा कि वो रिडिकुल करते हैं जेरेमी बेंथम नेचुरल राइट को कि it is nothing but nonsense built upon stilt. लेकिन यहां लिखा है परनीसियस फिक्शन, मतलब परनीसियस फिक्शन मतलब जो एकदम एक तरह का बेकार सी एक मनगढ़ंत चीज है जिसका कोई मीनिंग नहीं है। तो आप ये तो जानते ही हैं कि वो नेचुरल राइट के घोर विरोधी थे, तो आप इसको भले छोड़ दीजिए परनीसियस फिक्शन या नॉनसेंस बिल्ट ऑन स्टिल्ट, लेकिन आप फिर भी इसको रॉन्ग आप कह सकते हैं, तो false, sorry true. Human rights are believed to have been derived from the idea of natural law. ये बिल्कुल सही है, क्योंकि देखिए ह्यूमन राइट्स जो है क्या है कि जो गॉड गिवन या नेचर गिवन जो राइट्स हैं वो सभी मानव को बराबर हैं। जैसे ह्यूमन राइट्स क्या हो गया कि right to life, dignity, freedom of speech, expression, जो मतलब नेचर ने हमको दिया है, हम हमको कौन रोक सकता है, नेचर में हम सब बराबर हैं, तो वो ह्यूमन राइट नेचर या नेचुरल लॉ से आती है, इसलिए ह्यूमन राइट नेचुरल राइट है, तो ये भी ट्रू है। तो ये एक तरह का easy easy to medium question कह सकते हैं।
John Rawls is a utilitarian नहीं, ये यूटिलिटेरियन के अगेंस्ट थे। यूटिलिटेरियनिज्म क्या होती है? Greatest happiness of greatest number of person, मतलब कोई भी एक्शन मोरल है, इथिकल है, यदि उससे अधिक लोगों का भला होता है, कम लोगों का नुकसान होता है, यानी कि उस एक्शन से नेट हैप्पीनेस बढ़ती है। वो ऐसा नहीं सोचते थे। सोशल कॉन्ट्रैक्टियन थे, बिल्कुल सोशल कॉन्ट्रैक्टियन थिंकर थे वो। परफेक्शनिस्ट, जब एक आपको मिल गया तो ये सबको तो आप ऐसे ही काट सकते हैं, ठीक है। The term original position is associated with, जो भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट लिखेगा उसके साथ ओरिजिनल पोजीशन होगा, तो ये जॉन रॉल के साथ था। अब यहाँ पे ब्रायन बेरी, इन सब बारे में थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं आप, कौन है। आप सुजान मिलर ओकिन को यदि आप देखें तो ये इन्होंने जो है ये फेमिनिस्ट हैं जिन्होंने जॉन रॉल के जो थ्योरी ऑफ जस्टिस को रिफॉर्मुलेट किया था फेमिनिस्ट के नजरिए से। जिस तरह से आपको याद है जे आर्न टिकनर ने जो है मॉर्गनथाउ के थ्योरी ऑफ रियलिज्म को जो है वो रिफॉर्मुलेट किया था फेमिनिस्ट नजरिए से, उसी तरह सुजान मुलर ओकिन ने किया है। यहाँ जो ब्रायन बेरी दिखते हैं, इनका असल में नाम इन्होंने गलत लिखा है, ये B A R Y Brian Barry हैं, जो कि एक तरह से सोशल चॉइस थ्योरी पे उन्होंने काफी काम किया है, एनालिटिक फिलॉसफी पे भी उन्होंने काम किया है। एक तरह का समझिए कि वो नॉर्मेटिविज्म लाते हैं थ्योरी ऑफ जस्टिस में, जस्टिस एज इम्पार्शियलिटी, काफी जस्टिस पर उन्होंने काफी काम किया है। तो ब्रायन बैरी हैं। एंड माइकल वॉल्जर जो हैं ये एक कम्युनि कम्युनिटेरियन थिंकर है। कम्युनिटेरियन मतलब जो कम्युनिटी को प्रेशर देते हैं इंडिविजुअल के ऊपर में। और माइकल वॉल्जर ने जो कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट दिया है, जो कई जगह जो है पूछा जाता है। माइकल वॉल्जर का जब भी नाम आता है तो चार पांच और जो कम्युनिटेरियन उनको हमेशा आपको याद रखना चाहिए, जिसमें कि चार्ल्स टेलर आते हैं, उन्होंने भी कई जो है कम्युनिटेरियन थॉट पे बुक्स भी लिखी हैं, मल्टीकल्चरलिज्म पे भी उन्होंने लिखा है। इसके अलावा अलिस्टर मैकलेंटायर आते हैं, माइकल सैंडल आते हैं, तो इन सब को भी आपको इनके साथ में याद करना चाहिए एज ए कम्युनिटेरियन थिंकर। और यहाँ ये भी याद रखना चाहिए कि जॉन रॉल जो है उनकी ये लोग बुराई भी करते हैं। सुजैन मुलार सुजैन मुलार ओकिन तो फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से बुराई करती हैं, और वॉल्जर एंड और अदर कम्युनिटेरियन जॉन रॉल की इसलिए बुराई करते हैं कि उन्होंने इंडिविजुअल को एब्स्ट्रैक्ट इंडिविजुअल बना दिया है, कम्युनिटी से बिल्कुल कटा हुआ। The author of Nicomachean Ethics, ये सब बिल्कुल लड्डू टाइप के क्वेश्चन है, आपको पता है, अरिस्टोटल हैं। और इसी में उन्होंने अपने गोल्डन मीन का जो है प्रिंसिपल दिया था, जो कि आपको याद रखना चाहिए। सेम गोल्डन मीन जो कि गौतम बुद्ध भी देते हैं। लवाइतन किसने लिखा है, हॉब्स ने, ये सब बहुत ही इजी क्वेश्चन है।
Who among the following is considered as reluctant democrat? Again यदि आप थोड़ा भी तैयारी करेंगे WPT की तो आपको पता होगा कि जॉन स्टुअर्ट मिल जो हैं वो रिलक्टेंट डेमोक्रेट कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि वो जो जिसको बोलते हैं ना मेजोरिटेरियन मेजोरिटेरियन डेमोक्रेसी से वो थोड़े एप्रीहेंसिव थे, क्योंकि उनका मानना था कि डेमोक्रेसी में यदि हम हर आदमी को सेम वोट दें, एक आदमी एक वोट, तो क्या होगा, समाज में निन्यानवे लोग जो हैं वो एक तरह से मासेज होते हैं, पढ़े लिखे कम होते हैं, भावनाओं में बहते हैं। एक परसेंट लोग ही केवल इंटेलेक्चुअल होते हैं, जिसको आप इलीट कह सकते हैं, जो पढ़ाई करते हैं, जो जो प्लेटो के फिलोसफर किंग जैसे हैं, वो माइनॉरिटी में होते हैं, लेकिन उनसे समाज को बहुत जो है हेल्प मिलता है, वो लीडर होते हैं। तो डेमोक्रेसी में जो है टिरेनी ऑफ मेजोरिटी हो सकती है, मतलब 99 मूर्ख लोग जो हैं एक परसेंट बेवकूफ मतलब बुद्धिमान लोगों को परेशान कर सकते हैं, उनको एक तरह से समाज का भला नहीं होगा यदि बुद्धिमान लोगों के मुंह को बंद कर दिया जाए मेजोरिटी के नाम पे। इसीलिए वो जो है वन पर्सन वन वोट के सिद्धांत को नहीं मानते हैं। वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन और बहुत तरीके से कि जो पढ़े लिखे लोग हैं उनकी वोट की वैल्यू ज्यादा हो, तो इसलिए वो रिलक्टेंट डेमोक्रेट माने जाते हैं। Consideration on representative government was authored by, तो ये अगेन uh, आप यहाँ जॉन स्टुअर्ट मिल को देख सकते हैं। जॉन स्टुअर्ट मिल के जो जो बुक हैं यूटिलिटेरियनिज्म पे, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट पे, इन, उनके सब्जेक्शन ऑफ वुमेन जो फेमिनिज्म पे उनकी है, ये सब, और लिबर्टी पे तो है ऑन लिबर्टी, ये सब बहुत ही फेमस बुक है जो आप कभी भूल नहीं सकते हैं। तो यहाँ मिल देखिए दो बार आपको नजर आ रहे हैं और बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है। अब यहाँ पे देखिए मैच करने का है, ये भी बहुत आसान है क्योंकि ये सब बहुत फेमस थिंकर हैं, ये सब बहुत फेमस उनके बुक हैं। मैकियावेली प्रिंस, तो ए का थ्री, तो इसी से आपका जो है ये दो एलिमिनेट हो जाते हैं। बी का फोर है तो आपको जानना ही नहीं है, बी का फोर होगा ही, तो ये तो पेलो पेलोपोनेसियन वॉर लिखा था जिसमें मेलियन डायलॉग में उन्होंने रियलिज्म जो है इंटरनेशनल रिलेशन में उसको उस समय में उन्होंने एक तरीके से अपने राइटिंग में दिखाया था। मार्गंथो जो है वो पॉलिटिक्स अमंग नेशन लिखते हैं जिसमें वो अपने सिक्स रियलिस्ट प्रिंसिपल देते हैं, तो सी का टू और इससे जो है आपका ये वाला हो जाता है क्रैक। तो केनेथ वॉल्ज एक ही बच गया, वो थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स 1979, और इसी में वो नियो रियलिज्म के कॉन्सेप्ट की नींव रखते हैं। इजी क्वेश्चन, लड्डू क्वेश्चन ये सब। तो अब यहाँ पे यदि आप ट्रेंड देखें तो क्या दिखता है कि कम हो गए हैं क्वेश्चन की संख्या 2021 से। बहुत सारे थिंकर इसमें इग्नोर कर दिए गए हैं। आप यदि इसमें देखेंगे तो कार्ल मार्क्स पे एक भी क्वेश्चन नहीं है, <clears throat> प्लेटो पे एक भी क्वेश्चन नहीं है, मार्क्स जब मैंने बताया उस पर भी नहीं, रूसो पे भी नहीं है। मतलब ये बहुत अच्छा नहीं सिलेक्शन है, लेकिन क्वेश्चन बहुत इजी है, वेरी इजी, मतलब आप इसमें हंड्रेड परसेंट ला सकते हैं। और एक पार्ट क्वेश्चन का केवल मैकियावेली से था, तो ये भी सब लगभग ओमिटेड है।
और ज़्यादा मैंने देखा कि पॉलिटिकल थॉट से ज़्यादा फोकस पॉलिटिकल थ्योरी पे है। तो डियर स्टूडेंट, आपको यदि CUET 23 की तैयारी कर रहे हैं तो पॉलिटिकल थ्योरी को ज़्यादा वैल्यू दीजिएगा। मैं इसके बाद उस पेपर को लेकर के आऊंगा, उसके क्वेश्चन को। एंड क्वेश्चन का लेवल जैसा मैंने बोला कि ये दोनों साल में जो है इजी टू मॉडरेट है, इसमें 90 टू 100% लाना चाहिए अच्छे स्टूडेंट को, 80% तो सभी अच्छे स्टूडेंट को लाना चाहिए। अब यह है कि कैसे आपको प्रिपेयर करना है WPT के लिए। जो बुक यदि कहेंगे, मैं हमेशा कहता हूं कि बुक से प्रिपेयर मत कीजिए CUET का, लेकिन फिर भी यदि आप बुक को पढ़ने के लिए इच्छुक हैं तो ओपी गोवा की बुक जो WPT पे है वो ठीक है। इसके अलावा एक बुक का मैं बहुत फैन हूं जो बॉशर एंड केली की जो बुक है from Socrates to present, लेकिन ये सब आपको फुर्सत में पढ़ने की, आपके पास एक दो महीने हैं तो जस्ट अवॉइड। सबसे जो इंपॉर्टेंट है कि आप EXAM GUIDE से पढ़िए, Past Year Paper देखिए, अब उस पर आते हैं। तो मेरी जो चैनल पे जो वीडियोस हैं, जिसकी लिंक मैंने यहाँ पे दी है चैनल की, उस पे जितने इन थिंकर्स के हैं और सभी थिंकर कवर्ड हैं, आप उसको जरूर छह से सात बार देख जाइए। बिल्कुल मैं कह रहा हूँ छह से सात बार, मतलब ये मजाक नहीं कर रहा हूँ। पहली बार नॉर्मल स्पीड में, दूसरी बार 1.25, तीसरी बार डेढ़, चौथे बार जो है 1.75, पांचवें छठे सातवें बार दो स्पीड पे देखिए। इसकी हैंडल भी है, आप यूट्यूब पे जाके at the rate pol science help लिखेंगे तो आपको चैनल आ जाएगा, आपको कोई लिंक जाने की जरूरत नहीं है। Pol Science HELP की जो EXAM GUIDE है ये दो है, एक तो सीपीपी है, एक एमपीपी है। इसके इसमें केवल जो बुलेट पॉइंट है ना, वो मैंने शुरू में दिया है, इसको मैंने की पॉइंट्स कहा है, उसको केवल पढ़ जाइए और ये इस लिंक पे अवेलेबल है। इसके अलावा जो CUET PG Guide है उससे कम से कम छः सात बार रिवाइज कीजिए। 1500 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को कम से कम जो है चार से पांच बार जो है उसको बनाइए, सॉल्व कीजिए। एक एक क्वेश्चन के अंदर घुस करके एक क्वेश्चन से पांच क्वेश्चन सोचिए और अपनी नोट बनाइए। इन सब का लिंक मैंने दिया है। और इस इन सब के भी ऊपर जो सबसे बेस्ट वे प्रिपेयर का हो सकता है, प्लीज अलाउ मैं मैं कोई गरूर से नहीं बोल रहा हूँ, मैटर ऑफ फैक्टली बोल रहा हूँ, just join. So dear students, thanks for watching. यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और यदि आप फिर से आपको आह्वान कर रहा हूँ, याद भी दिला रहा हूँ कि यदि आप क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो फॉर्चुनेटली अभी भी ये ओपन है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ओपन मैंने केवल इसलिए रखा है क्योंकि वहाँ पे आपको सारे टेस्ट पेपर, सारे रिकॉर्डेड सेशन मिल जाते हैं, आप कुछ भी लूज नहीं करते। Of course you lose time because आप लेट से ज्वाइन कर रहे हैं, but you can catch up. यदि आप नॉमिनल कॉस्ट पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप नेम, टेलीग्राम, मोबाइल नंबर इस ईमेल पे भेजें, आगे आपको गाइड की जाएगी। और यदि आप नहीं ज्वाइन कर सकते तो CUET PG Guide और 1500 MCQ जो सेकंड बेस्ट ऑप्शन आपके पास है, दो बेस्ट रिसोर्सेज हैं, वो अमेजन पे है, यहाँ से आप उनको ले सकते हैं। सबका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं। तो ये थीम के साथ ही मैंने WPT 5 थीम कवर हो गए हैं, दो थीम जो है वो बचे हुए हैं इंडियन पॉलिटी और थोड़े बहुत जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन या पब्लिक पॉलिसी के हैं उसको लेकर के डेफिनेटली एग्जाम के पहले हम लोग बहुत पहले ख़त्म कर देंगे। सो तब तक के लिए।